नमस्कार साथियों, जैसे कि एक बिल्कुल बहुत ही लेटेस्ट न्यूज आ गई है एग्जाम डेट को लेकर कि UP Police Constable का एग्जाम डेट क्या होगा, क्या एग्जाम डेट में बढ़ोतरी अब हो सकती है। तो अब आप लोगों को अपनी कमर की पेटी कस लेनी है, उड़ने के लिए तैयार हो जाना है, क्योंकि अब ये जो विमान होगा वो डिले नहीं होगा और राइट टाइम पर ये उड़ जाएगा। तो 17 फरवरी और 18 फरवरी दो एग्जाम तिथियां आपकी, दो परीक्षा तिथियां आपकी यहाँ पर जारी कर दी गई हैं, जैसा कि आप इसको देख पाएंगे, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा गया है डैश डैश, यहाँ पे सीधे सीधे आप लोग यहाँ पर देखना है 20 दिसंबर 2023, ठीक है। कहां से हम लोग को पढ़ना है, यहां से पढ़िए, ठीक है ना। कि उपरोक्त परीक्षा केंद्र में, है ना, उपरोक्त परीक्षा केंद्र में दिनांक 17 फरवरी 2024 एवं दिनांक 18 फरवरी 2024 को लिखित परीक्षा संपन्न कराने तथा दिनांक 16 फरवरी 2024 को आवश्यक तैयारी हेतु परीक्षा केंद्र उपलब्ध कराने की सहमति संबंधित परीक्षा केंद्र से प्राप्त कर इस बोर्ड को दिनांक 27 जनवरी 2024 तक प्रत्येक दशा में बोर्ड की ईमेल डैश डैश पर उपलब्ध कराने का क्या करें, कष्ट करें। यानी कि यहां पर आपकी दो की गई है, यहां पर लिखा गया है प्रश्नगत प्रकरण में अवगत कराना है कि उक्त भर्ती हेतु अभ्यर्थियों के अत्यधिक आवेदन पत्र प्राप्त होने के दृष्टिगत इस भर्ती की लिखित परीक्षा दिनांक 17 फरवरी और 18 फरवरी 2024 को दो दो पालियों में कराए जाने का निर्णय लिया गया है। लिखित परीक्षा में परीक्षा से एक दिन पूर्व अर्थात 16 फरवरी 2024 को पूरी तैयारी कर ली जाए। तो यहां पर आपका ये Notice जारी कर दिया गया है, यानी कि 17 फरवरी 18 फरवरी आपके जीवन का एक ऐसा दिन आने वाला है, वो एक ऐसा दिन होगा जिसमें आपने कितनी तैयारी करी है, या तो रण में आप विजयी होगे या फिर रण में आपका मरण होगा, है ना। तो इस हिसाब से आपको तैयारी करके चलनी है, इसी को अंतिम लक्ष्य मानकर चलना है जब तक लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती है। अब नींद चैन को त्यागो तुम, कुछ दिन के लिए नींद चैन को त्यागो तुम, सर्दी वर्दी भगाओ। और अगर हम रात में भी क्लास लेने आए, रात में भी मैराथन चले, दिन में भी मैराथन चले, लगातार कुछ दिन तक कुछ पैसा आपने जो सेविंग किया हो उसमें इंटरनेट एक महीने का रिचार्ज करा लीजिए। प्रीवियस ईयर के पेपर आपने चार्ट लिए होंगे, हम लोगों ने UP Police Constable के फ्री मॉक टेस्ट आपको दे दिए हैं, वो सारे मॉक टेस्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया है। फ्री मॉक टेस्ट का, पेड मॉक टेस्ट का, अति संभावित प्रश्न, प्रीवियस ईयर के पेपर की श्रृंखला, पेड कोर्स, फ्री कोर्स सब दिया रखा है। लेकिन अब कोई बहाना चलेगा नहीं, पेपर कठिन आएगा, आपके लिए भी होगा, अन्य बच्चों के लिए भी होगा, सरल होगा तो वो आपके लिए भी होगा। हम चाहते हैं कि पेपर मीडियम स्तर का आए, मॉडरेट टू हाई लेवल आए तो ज्यादा सही रहेगा। आप बहुत निम्न कोटि का पढ़ के जाएंगे तो फिर गड़बड़ा जाएंगी चीजें। निम्न कोटि पढ़िए, बहुत निम्न कोटि मत पढ़िए। समझ में आ गया है? जो अभी भी देख लीजिए, जो प्रश्न आपको नहीं आते हैं, कौन से प्रश्न में आप फंस रहे हैं, मुगल काल में फंस रहे हैं, संविधान में फंस रहे हैं, है ना, या फिर यूरोपियन आगमन में फंस रहे हैं, या कांग्रेस के अधिवेशन में फंस रहे हैं, उत्तर प्रदेश स्पेशल में फंस रहे हैं, कोई अगर आप प्रीवियस ईयर का पेपर देते होगे या फिर आप कोई प्रैक्टिस सेट करते होगे, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करते होगे, तो वहां पर आपका दिल बोलता होगा ना यार ये टॉपिक हम नहीं कर पाएंगे, बोलता होगा ना, बस उसी टॉपिक को निचोड़ के पी जाना है, यही वो अंतिम मौका है। अब अगर तुम उस टॉपिक से डर गए, उस सिलेबस से डर गए, तो फिर काम खत्म है, है ना। अब आपकी जैसे आज है 25 जनवरी, 17 फरवरी है, यानी 5 दिन में आप सिलेबस कंप्लीट कर लो बचे हुए 5 से 6 दिन में, और 1 फरवरी से जुट जाओ सिर्फ मॉक टेस्ट में, और 1 फरवरी से 10 फरवरी तक सिर्फ मॉक टेस्ट करो, और 10 फरवरी से 18 फरवरी तक, समझ में आ गया, फिर से एक बार रिवीजन करो, 8 दिन तक या 7 दिन 6 दिन तक रिवीजन करो, रट्टा ऐसे वाला कि ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। आपको डर भी लगेगा कि जो आता था वो भूल रहे हैं, लेकिन वो सबके साथ है, नर्वस सब होते हैं कि यार जो आता था वो भी भूल रहे हैं। इसलिए मॉक टेस्ट करके इसके बाद रिवीजन करना शुरू करना, फिर से ये स्ट्रेटजी अपनाना। अभी 5 दिन तक सिलेबस कंप्लीट करो, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी 5 दिन का सिलेबस बनाओ, उसको रटो। फिर इसके बाद 1 तारीख से लेकर 10 तारीख तक सिर्फ mock test, expected question, previous paper, objective वाले धड़ाधड़ धड़ाधड़, और इसके बाद फिर रिवीजन। और लास्ट टाइम का जो 24 घंटे का रिवीजन होगा वो सिर्फ करंट अफेयर का होगा। 24 घंटे का जो लास्ट का सेशन होगा 15 और 16, वो करंट अफेयर का होगा, सिर्फ सिर्फ करंट अफेयर का। इसका पेपर देने जाना बस। तुम्हें यह ना लगे कि तुमने पीछे मुड़कर देखा है या तुमने आ, सही से तैयारी नहीं करी। समझ में आ गया? ऐसा आपको अंदर से आना नहीं चाहिए बिल्कुल भी कि हमने तैयारी नहीं करी इसलिए नहीं हुआ, क्योंकि बड़े बड़े धुरंधर बैठे हुए हैं इस पूरे महारण में, बड़े बड़े धुरंधर, शकुनी ही मिलेंगे सारे और बड़े बड़े योद्धा मिलेंगे आपको। समझ में आ गया? हर जगह चाल चली जाएगी। तो एक एक क्वेश्चन को ध्यान से करना प्रिय, ठीक है ना। और एक तारीख से हम लोग भी अपना full length mock test start कर रहे हैं। एक तारीख से सुबह आठ बजे से स्टार्ट करेंगे, है ना, फुल लेंथ मॉक टेस्ट, और दो दो मॉक टेस्ट डेली बेसिस पर कराएंगे। बीस हो जाएंगे, एक मॉक टेस्ट सुबह आठ बजे शुरू करेंगे और एक शाम को स्टार्ट करेंगे। बीस मॉक टेस्ट कराएंगे। भाई का तुम्हारे वादा है कि सत्तर से अस्सी परसेंट पेपर तो मिला देंगे। पेपर तो ऐसे मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, जितना आपने पढ़ाया है उसी मिल जाएगा। बाकी जो बूस्टर दे रहे हैं वो बूस्टर जरूर पढ़िएगा, ठीक है ना। बहुत बहुत धन्यवाद। बिल्कुल पूरी तरीके से लग जाइए जी जूट में। कोई दिक्कत हो, कोई भी अगर हमसे गिला शिकवा हो, कोई भी टॉपिक आपको नहीं आता हो, पेड बैच में अगर आपको लगता हो कि पेड बैच लिया हुआ हमें ये टॉपिक नहीं आता है या फिर सर ने ट्रिक से नहीं पढ़ाया है, आप बताइए, हम उसकी ट्रिक बना देंगे। बच्चों जितने पेड बैच वाले विद्यार्थी वो भी हमसे बता सकते हैं, मैं अगले पांच दिन के भीतर भीतर हर चीज की ट्रिक बनाकर उनको याद करवा दूंगा अगर अब भी उनको कोई दिक्कत आ रही है। बड़ी वैकेंसी है, बड़ा मौका है, फिर वो मौका देखो कब आता है, ठीक है। तो प्रभु सबका भला करेगा और आपका जरूर कल्याण करेगा। धन्यवाद।